हाय गाइस, आपका स्वागत है आपके अपने show MKJ talks for investment in Hindi में। हा, हा, हा। कैसे हैं आप भाई? आज आपका फेवरेट सेगमेंट है ऑप्शन की बात एमकेजे के साथ। अब मेरे से बहुत सारे स्टूडेंट्स पूछते हैं, सर आप option trading बहुत ज़्यादा करते हैं, बहुत ज़्यादा option trading, और हमने देखा है कि आप ओवरऑल प्रॉफिट में निकल जाते हैं, दिखते आती हैं आप तब भी स्थिति को संभाल लेते हैं। आपकी एक बड़ी अच्छी स्ट्रेटजी है कि आप अगर पुट इन द मनी जाती है तो डिलीवरी उठा लेते हैं, कॉल इन द मनी हो जाते हैं तो डिलीवरी छोड़ देते हैं, आपके पास शेयर होते हैं, आप सुपर सेफ खेलते हैं। हमें समझ में आ गया, हम भी ये फॉलो करेंगे सुपर सेफ रहने के लिए। सर फिर भी आप हमें कुछ ऐसा तो बताइए ना जिससे हमारी कॉल ओटीएम होने के चांसेस ज़्यादा हैं और पुट के भी ओटीएम होने के चांसेस ज़्यादा हो। अब आपको कहें नहीं नहीं, आपको सदा कैश कवर्ड और शेयर कवर्ड गेम ही खेलना चाहिए। सर वो हम समझ गए, जान गए, हमें पता है, आपने कई बार बोला है, लेकिन फिर भी हम ये चाहते हैं कि आप हमें ऐसी कोई स्ट्रेटजी बताएं जिसके चलते पुट के ओटीएम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस और कॉल के भी ओटीएम होने के बहुत ज़्यादा चांसेस। अगर वो नहीं होंगी, आईटीएम हो जाएंगी, तब हम उसकी कैश कवर्ड या शेयर कवर्ड डिलीवरी का अरेंजमेंट कर लेंगे, पर ये आप ज़रूर बताइए। तो ये रिक्वेस्ट है मेरे प्यारे बच्चों की, स्पेशली व्हाट्सएप के, क्योंकि व्हाट्सएप के बच्चे आपको पता है मेरे से जुड़े रहते हैं, वो इस तरह की क्वेरीज डालते हैं। मैं लगातार ये देख रहा था इस क्वेरीज पे उनका, इस क्वेरी को लेके उनके बार बार मेरे से रिक्वेस्ट आ रहे थे, तो मैंने कहा मौका है तो आज की क्लास में हम इसी बात की चर्चा करेंगे। देखो वैसे तो बहुत सारे इंडिकेटर, मैं आपको आज बहुत सिंपल इंडिकेटर बताऊंगा और, और भी वीडियोस लेके आऊंगा इस पर डिफरेंट इंडिकेटर से रिलेटेड। सबसे सिंपलेस्ट जो इंडिकेटर है वो है क्या, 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 गेस करिए, आरएसआई। देखिए आरएसआई की वैल्यू को समझिए। आरएसआई बेसिकली जो होता है रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स होता है, और ये माना जाता है कि जब आरएसआई 70 से ऊपर हो जाता है तो ये ओवरबॉट सिचुएशन हो जाती है, यानी शेयर में बहुत ज़्यादा खरीदारी हो गई है, सूनर लेटर गिरेगा। पर अगर ये 80 से ऊपर चल जाता है तो 70 से ऊपर, कई लोग कहते हैं नहीं अभी माइल्डली ओवरबॉट सिचुएशन है, पर जब 80 से ऊपर चला जाता है तो ये माना जाता है कि शेयर अब रियली बहुत ज़्यादा ओवरबॉट हो गया, अब इसको गिरना चाहिए, इसका प्राइस नीचे आना चाहिए। इसी तरह नीचे में जब आरएसआई 30 काट देता है तो उसको हम बोलते हैं ओवरसोल्ड। और कंजर्वेटिव एटीट्यूड की बात करूं तो 20 के नीचे जब आरएसआई चला जाता है तो वो बहुत ज़्यादा ओवरसोल्ड हो जाता है, यानी अब उसमें बहुत सेलिंग हो चुकी है, अब उसका भाव बढ़ना चाहिए। तो हम कंजर्वेटिव होते हुए, क्योंकि आप लोग बहुत सारे इस स्ट्रैटेजी को फॉलो कर सकते हैं without shares and without cash. तो हम 80 और 20 पकड़ेंगे, यानी 80 के लेवल से ऊपर जब आरएसआई चला गया तो ओवर बॉट हो गया, 20 के नीचे जब आरएसआई चला गया तो ओवर सोल्ड हो गया। यानी 80 से ऊपर आरएसआई चला गया तो अब शेयर को गिरना चाहिए, 20 से नीचे आरएसआई चला गया तो शेयर को बढ़ना चाहिए। राइट जी, ये दो बातें आपने ध्यान रखनी। अब आप क्या करें, अगर आप सेफ अच्छा गेम खेलना चाहते हैं तो आप अच्छे शेयर्स का, बढ़िया शेयर्स का, वो शेयर्स का जिनमें लिक्विडिटी बहुत हाई हो, जिसमें बड़ा वॉल्यूम होता हो। इसका आसान तरीका ये हो सकता है कि आप nifty 50 के शेयर ले लें, nifty बैंक के शेयर ले लें, क्योंकि इनमें बहुत ज़्यादा काम होता है और ये सारे बहुत ज़्यादा लिक्विड शेयर्स हैं। तो इनमें आप सभी शेयर्स का आरएसआई वॉच करते रहें। जब देखें किसी भी शेयर का आरएसआई 80 से ऊपर जा रहा है या 20 के नीचे जा रहा है तो आप इस स्ट्रेटेजी को लगा सकते हैं विद सेफ्टी। आरएसआई से 80 से ऊपर जा रहा है सही, इसका मतलब वो शेयर गिरेगा तो आप उसकी कॉल बेच सकते हैं। जब शेयर गिरेगा तो कॉल ओटीएम हो जाएगी, आपको प्रॉफिट हो जाएगा। आरएसआई 20 के नीचे जा रहा है तो आप इसकी पुट बेच सकते हैं कि अब आरएसआई बढ़ेगा तो पुट ओटीएम हो जाएगी, आपको सारा प्रॉफिट हो जाएगा। अब आप कहेंगे सर इसमें कोई और हमने सेफ्टी लॉक लगाना है? बिल्कुल लगाना है। मैं बताता हूं क्या, दो सेफ्टी लॉक लगाने हैं। पहला सेफ्टी लॉक, जब आप देखिए आरएसआई 20 के नीचे आ गया तो फटाफट उस शेयर के प्राइस को कंपेयर करिए उसके 52 वीक हाई से और 52 वीक लो से, उससे आप उसको कंपेयर करिए। अगर शेयर, क्योंकि आपने उसको अब उसकी पुट बेचनी है, यानी अगर 20 से नीचे चला गया तो डर ये होता है कि 20 से नीचे चला गया तो पुट इन द मनी ना हो जाए, यही डर है ना। तो आप पुट तभी बेचें जब आरएसआई 20 से नीचे हो और उसका प्राइस अपने 52 लो के आसपास हो, क्योंकि यानी वो पहले ही बहुत गिर चुका है, अब इतना गिर गया और कितना गिरेगा, ये वाली बात। कैसा लगा? इसी तरह अगर आरएसआई 80 के ऊपर चला गया तो ये भी तसल्ली कर लीजिए कि उसका जो भाव है वो अपने 52 वीक हाई के पास है, ताकि वो अब काफी चढ़ गया है, अब उसको गिरना चाहिए। नॉर्मली क्या होता है, जब मार्केट में वोलेटिलिटी ज्यादा होती है तब मार्केट जो होती है, जब आरएसआई अपने 52 वीक हाई के पास आ जाता है उस शेयर का प्राइस तो और आरएसआई 80 के ऊपर हो जाता है तो वो गिरने के उसके चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। इसी तरह आरएसआई 20 के नीचे चला जाता है और शेयर का भाव 52 वीक लो के आसपास हो जाता है तो चढ़ने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। ये स्ट्रेटेजी का रिस्ट्रिक्शन है कि अगर मार्केट वन वे हो रही है, जैसे पीछे हुआ था जब मार्केट ने बॉटम बनाया था साढ़े सात हज़ार का, भागी थी तो भागती चली गई थी और अट्ठारह हज़ार छः सौ क्रॉस कर दिया था। स्पेशली वहाँ भी उतार चढ़ाव आए थे, पर जब लास्ट फेज में जब भागी थी ना तो चौदह हज़ार के पास इंडेक्स आया था सीधा ही, उसके बाद उन्होंने उसको अठारह छः सौ खींच दिया था। जब मार्केट वन वे हो जाती है ना, फिर स्ट्रेटेजी को कॉल बेचने के लिए नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि वन वे में क्या होता है कि मार्केट बहुत ज़्यादा गर्म हो जाती है, अब वन वे ऊपर की तरफ तो कॉल बेचने में नहीं लगाना चाहिए, और वन वे नीचे की तरफ पुट बेचने में नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि जब मार्केट वन वे हो जाती है काफ़ी वीकनेस हो जाती है, यानी मार्केट में बहुत नेगेटिव न्यूज़ है, मार्केट बहुत गिर सकती है, तब अगर शेयर का आर एस आई ट्वेंटी के नीचे आ गया है और अपने फिफ्टी टू वीक लो के पास आ गया तो शेयर और कमज़ोर हो गया, उस वक्त अगर आप पुट बेचेंगे तो आपकी पुट आईटीएम हो सकती है। इसी तरह जब मार्केट बहुत बुल फेज में आ गई है, यानी बुल मार्केट बन चुकी है और शेयर 52 वीक हाई के पास आ गया और आर एस आई 80 के आसपास है, तब आपकी कॉल भी आईटीएम हो सकती है। रीजन क्या होता है, वो आर एस आई 80 के पास चला जाता है ना, तो शेयर कई काफ़ी समय तक ना वहीं पे कंसोलिडेट करता है, उस कंसोलिडेशन में आर एस आई गिर जाता है, फिर थोड़ा सा शेयर गिरता है 2-4% तो आर एस आई काफ़ी गिर जाता है, और फिर वो शेयर को खींच देते हैं तो आर एस आई भाग जाते हैं। यानी प्राइस में फॉल नहीं आता है पर आर एस आई गिर जाता है, शेयर को भगा देते हैं तो शेयर बहुत तेज भागता है। ऐसा मैंने एक्सपीरियंस किया था इन्फोसिस के शेयर में। इन्फोसिस के शेयर में मैंने कई बार कॉल बेची, फिर मैंने उसको लॉस में स्क्वायर ऑफ किया, फिर कॉल बेची, अल्टीमेटली मुझे अच्छा प्रॉफिट हो गया था, लेकिन वहां मैंने एक्सपीरियंस किया था सात सौ रुपये से मैंने कॉल बेचनी शुरू की थी, पंद्रह सौ तक बेचता रहा था और पंद्रह सौ तक वो सारी सारी की सारी कॉलें मेरी आईटीएम होती रही। फिर मैं थक गया, पंद्रह सौ पे जाके मैंने सारे शेयर दे दी, उसके बाद शेयर दो हज़ार चला गया था। तो ये बात को मेरा ध्यान रखना है, जब बुल फेज में मार्केट आ जाए तो कॉल बेचने से कतराना है, अवॉइड करना है, इवन आर एस आई eighty के ऊपर हो और शेयर 52 वीक हाई के पास हो। और बेयर फेज में पुट बेचने से कतराना है अगर आर एस आई ट्वेंटी से नीचे है और 52 वीक लो के आसपास है, क्योंकि बेयर फेज में शेयर नए नए लो बनाता है और बुल फेज में शेयर नए नए हाई बनाता है। अब सच सच बताइए आपको ये स्ट्रेटेजी कैसी लगी? मैडम के बड़ी ताली बजा रही धीरे धीरे, कह रही बहुत अच्छी लगी। भैया आपको अच्छी लगी? तो अब ये सोचने की बात है। अब मैं आपसे एक बात और कहता हूँ, देखो अब इसमें आप और एक सेफ्टी लगाते, कई सारी सेफ्टी बताऊंगा, एक सेफ्टी और लगा सकते हो। आप एक्सपायरी तक वेट मत करो। आपने कॉल बेची, अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, fifty days fifty percent premium decay कर गया तो आप प्रॉफिट बुक कर ले। आपने पुट बेची, अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है, फिफ्टी परसेंट के आसपास प्रीमियम डिके हो गया तो आप उसको प्रॉफिट को बुक कर लीजिए। ये आप लगाइए, लास्ट तक वेट मत करिए, क्योंकि लास्ट में कई बार ऑपरेटर गेम बदल देता है, अब आप दुखी हो जाएंगे। आप कहेंगे सर ऐसे छोटे छोटे थोड़े थोड़े प्रॉफिट्स के लिए बार बार कॉल पुट बेचेंगे और उसको स्क्वेयर ऑफ करेंगे तो हमारी brokerage बहुत ज़्यादा लग जाएगी, वो brokerage तो लगेगी, फिर इसका तोड़ क्या? तो आइए इसका भी एक तोड़ बताएं। इसका तोड़ है एम स्टॉक नामक ट्रेडिंग ऐप, बेहतरीन ऐप है option trading के लिए। मैं आपको इसकी साइट पे लेके चलता हूँ। देखिए, ये देखिए, एक तो इसमें आप आर एस ए बड़े आराम से देख सकते हैं। आप अपना इसमें काफ़ी सारी वैसे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, थोड़ा सा ओवरव्यू करा देता हूँ। यहाँ सारे पॉपुलर स्टॉक्स हैं, लूजर्स हैं, गेनर्स हैं। तो जो आपको पकड़ना है ना शेयर, तो लूजर्स गेनर, अगर आप देख रहे हैं मार्केट जो है गेनर्स में देखेंगे तो आप उन शेयर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जिनका आर एस आई हाई है। लूजर्स में जाके देखेंगे तो आप उन शेयर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं जिसका आर एस आई लो है। तो यहाँ गेनर्स और लूजर्स वाले स्टॉक अगर आप देखेंगे, पॉपुलर वाले स्टॉक्स, तो यहाँ आप आसानी से उनको ढूंढ सकते हैं। इसके अलावा मार्केट, वर्ल्ड मार्केट में क्या चल रहा है वो आप ग्लोबल इंडाइसिस में भी देख सकते हैं, और क्या एफ आईज ने कितना खरीदा है कितना बेचा है वो समरी भी आपको यहाँ पर मिल जाती है। यानी दुनिया भर की इन्फॉर्मेशन एक ही जगह मिल जाती है और यहाँ पर आप जी टी टी ऑर्डर भी लगा सकते हो। इसके अलावा आप जैसे वॉच लिस्ट में गए, मैं आपको जो बताना चाह रहा था, अब वॉच लिस्ट में गए, अब मेरे को रिलायंस पसंद है तो मैंने रिलायंस में चला जाता हूँ ढूंढते हुए, मेरी वॉच लिस्ट में ये रहा रिलायंस। रिलायंस में गया, यहाँ सारा का सारा आ जाता है इसका। अब मैं चार्ट देख लेता हूँ, ठीक है ना, चार्ट पे क्लिक कर दिया, रिलायंस का चार्ट आ गया। अब नीचे आर एस आई है, ऊपर जो है चार्ट है। अब आप कहेंगे सर आर एस आई कैसे देखना है? आर एस आई इधर जाके ना यहाँ लिख सकते हैं, जिसको जैसे आर एस आई लिखेंगे तो आ जाएगा रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, तो वो ऑलरेडी सिलेक्टेड है। अगर आपकी ऐप में ना दिखा रहा तो यहाँ जाके आप उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आर एस आई आपके दो बार आ गया ना, एक वाले को मैं हटा देता हूँ, एक आर एस आई को हटा देता हूँ। ये दो कैसे आ गया, एक तो था ही ना, मैंने दो बार दिखा दिया, अब देखो कैसे हटाते हैं। <laughs> मेरे को, मैंने भी इसको डाल तो दिया, हटाने का मुझे लगता मुझे भी नहीं पता। हाँ ये रहा गया, दो बार क्लिक करवाया था, रिमूव कर दो तो एक आर एस हट गया। इजी ऐप है, डबल क्लिक करा तो मैं जैसे डबल क्लिक करोगे ना उसका मेन्यू आ जाएगा, तो आप उसको हटा सकते हैं, या थोड़ा सा प्रेस करके रखें तो आ जाएगा। डबल क्लिक करेंगे तो मॉडिफिकेशंस कर सकते हैं, और ये बड़ा भी हो जाता है डबल क्लिक से, और ऐसे दबा के रखेंगे ना, इसको ऐसे दबा के रखिए। बहुत सारे फीचर्स हैं यार इसमें, मैं क्या बताऊं। देखिए आ गया ना, अब आप इसको जब दबा के रखेंगे ना तो वो आ जाएगा। ये देखिए आ गया ना, डबल क्लिक करेंगे ये आ जाएगा। और अगर आप इसको ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, सबसे पॉपुलर चार्ट होते हैं। अब आप अभी तो आया था यार, चलो ये आप देख लेना, मैं क्या बोलूँ इसमें, थोड़ा सा आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको मिलना शुरू हो जाएगा ये। हाँ देखो ये आ गया ना, क्रॉस कर दो, हट गया। ये लाइन पे क्लिक करना होता है, देखो मैं आपको फिर से दिखाई दूँ, वो थोड़ा सा करो रिलेटिव इंडेक्स आ जाएगा, तो ये आ गया रिलेटिव। आप इसकी लाइन पे क्लिक करोगे तो वो उड़ जाएगा। बताइए, देखो आ, दो मिनट लगे हैं, आप भी इस तरह से अपने आप ट्रायल एंड एरर से आराम से सीखते हैं। आर एस ए इंडेक्स आ गया, तो बताइए चार्ट कितने ज़बरदस्त है। इसके अलावा अब आपको देखना है इसका 50, अब जैसे इसका करंट प्राइस चल रहा है बाईस सौ, चौबीस सौ बाईस, आप जानना चाहते हैं इसका 50 वीक हाई या लो कितना है, तो आप क्या कर सकते हैं, नीचे चले जाइए, इसी के अंदर आप जाएंगे ना रिलायंस में, ये रिलायंस पे क्लिक करिए और जब रिलायंस पे क्लिक करेंगे तो नीचे आप देखेंगे आपको फंडामेंटल्स भी इसके मिल जाएंगे। डिटेल्स पे क्लिक कर दो, डिटेल्स पे क्लिक करोगे ना इसकी तो नीचे देखिए इसके फंडामेंटल्स आपको मिल जाएंगे, जहाँ पर आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी और ऊपर भी आपको सारा 52 वीक हाई, 52 वीक लो, जैसे इसका 52 वीक हाई कितना है अट्ठाईस सौ छप्पन, 52 वीक लो कितना है इक्कीस सौ अस्सी। और यहाँ मार्केट डेप्थ है, फ्यूचर एंड ऑप्शंस की डिटेल है, सपोर्ट दे रखी है S one S two three pivot points के हिसाब से, रेसिस्टेंस दे रखी है R one R two R three, तो सारी चीज़ें आपको 20 days moving average, 50 days, 100 days, 200 days, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएंगी। अब आपको कहेंगे सर ये ऐप तो अच्छी लग रही है, समझ में आ गया, पर आप तो brokerage की बात कर रहे थे, उसका तो बताया नहीं। भाई brokerage यहाँ पर आप चाहें, मैं बता नहीं सकता, F&O में ज़ीरो brokerage है। मैं बताता हूँ, इनके ना दो प्लान है। एक प्लान का चार्ज है one forty nine rupees, one time charge है। उसमें क्या होता है, आपके कैश सेगमेंट, म्यूचुअल फंड्स और आईपीओ के ट्रेड्स की कोई brokerage नहीं है। पर अगर आप F&O में ट्रेड करेंगे, करेंसी में ट्रेड करेंगे, कमोडिटी में ट्रेड करेंगे, intraday करेंगे, तो बीस रुपये पर ऑर्डर लगेगा। तो इक्के दुक्के ट्रेड करते हैं तो आप इस वाले प्लान को ले सकते हैं। आप कहते हैं नहीं मैं तो काफ़ी सारे ट्रेड करूंगा, छोटे छोटे प्रॉफिट बुक करूंगा, मुझे brokerage नहीं देनी, तो फिर आप नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ से अपना अकाउंट खुलवाइए एम स्टॉक पे। जब आप 999 से अकाउंट खुलवाएंगे तो आपके सारे सेगमेंट फ्री हैं, ना intraday पे brokerage है, ना F&O पे brokerage है, ना कमोडिटी पे brokerage है, ना करेंसी में brokerage है, ना कैश सेगमेंट में brokerage है, ना म्यूचुअल फंड पे brokerage है, ना आईपीओ में। हर सेगमेंट में brokerage जीरो हो जाएगी। पर आपको एक सौ पच्चीस रुपये लगेंगे, एक सौ पच्चीस ही नहीं, एक सौ बीस रुपये लगेंगे आपको, एक सौ बीस रुपये हर क्वार्टर में एएमसी चार्जेस लगेंगे। अब आप कहोगे नहीं सर एक सौ बीस रुपये पर क्वार्टर मुझे एएमसी चार्ज भी नहीं देना, तो आपके पास ऑप्शन है, आप नाइन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ और डिपॉजिट करेंगे दोनों में से किसी भी प्लान में, तो आपके एएमसी चार्जेस भी वेव ऑफ हो जाएंगे। यानी अगर आप सिर्फ कैश सेगमेंट में डील करते हैं, F&O intraday नहीं करना, तो 149 से आपने अकाउंट खुलवाया और उसके बाद 999 का ऑप्शनल पेमेंट किया, तो आपका कैश सेगमेंट भी फ्री, एएमसी भी फ्री। एनुअल मेंटेनेंस चार्ज जो डीमैट चार्जेस होते हैं वो भी सारे के सारा आपका फ्री हो जाएगा। ठीक है, अब आप कहते हैं कि नहीं मुझे तो कुछ भी brokerage नहीं देनी, ना किस कैश सेगमेंट में ना F&O में, तो 999 प्लस 999 पे कर कर आप जो है हर तरह के खर्चे से बच सकते हैं। तो आप छोटे छोटे प्रॉफिट बुक करेंगे तो आपको कोई brokerage नहीं लगेगी। बताइए कैसा लगा? इस पर जीएसटी और पार्टनर्स फीस अलग है।
वन टाइम पेमेंट है और सारी ज़िंदगी के मज़े। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, उस लिंक से फटाफट ऐप को डाउनलोड कीजिए, मिनटों में साइन अप करिए और फ्री ट्रेडिंग अपनी स्टार्ट करिए कॉन्फिडेंस के साथ।
Investments in securities markets are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.